हम डाइट प्लान तो फॉलो कर लेते हैं, हम बहुत सारी ऐसी डाइट प्लान है जिसमें वेट कम होता है, स्किन ग्लो होती है, ये सब सुन के उसको पूरी तरह से फॉलो कर लेते हैं, लेकिन ये जानने की कोशिश नहीं करते हैं कि जो हम डाइट प्लान कर रहे हैं उसके उसमें जो हम ले रहे हैं उसके क्या फ़ायदे, क्या नुकसान है, उसमें किन तत्वों की ज़रूरत हमारे शरीर को है और किन तत्वों की ज़रूरत हमारे शरीर को नहीं है। उस पर्टिकुलर ड्रिंक या जो हम खा रहे हैं उसमें कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं, किस मरीज़ को ये नहीं खाना चाहिए, किस मरीज़ को ये खाना चाहिए। ऐसे ढेर सारी मिसअंडरस्टैंडिंग होती हैं जो हम जानने की कोशिश नहीं करते और आंख बंद करके उस चीज़ को फॉलो करने लगते हैं और जिसका इफेक्ट हमारे शरीर पे आ जाता है। हेलो माई करछी से कलम तक फैमिली, मैं हूं रचना और आज सेहतमंद सोमवार में आज की इंग्रेडिएंट है नारियल पानी। नारियल पानी जो कि अभी के समय में सबसे शुद्ध माना जाता है क्योंकि उसमें किसी भी तरह की मिलावट की कोई गुंजाइश नहीं है और इसीलिए कोई भी डाइटिशियन हो, डॉक्टर हो या कोई भी हो, सभी कोई डॉक्टर रेकमेंड करते हैं कि नारियल पानी पीना चाहिए और हम आंख मूंद करके उसे पीना शुरू कर देते हैं बिना कुछ जाने, बिना कुछ समझे और बिना अपने शरीर को जाने समझे। और यही कारण है कि बहुत सारी चीज़ें हमें फ़ायदे की जगह नुकसान कर जाती हैं। और इसीलिए सेहतमंद सोमवार का उद्देश्य ये होता है कि आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपके डाउट्स, आपके क्वेरीज और आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब देना। तो नारियल पानी से जुड़े आपके बड़े सारे सवाल हैं। एक तो नारियल पानी कब पीना चाहिए, दूसरा नारियल पानी कितना पीना चाहिए, नारियल पानी को कितने दिन तक स्टोर कर सकते हैं, नारियल पानी के क्या फ़ायदे क्या नुकसान हैं, नारियल पानी किन लोगों को नहीं पीना चाहिए, नारियल पानी किन लोगों को पीना चाहिए, किस बीमारी का इलाज करता है नारियल पानी, नारियल पानी में कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। ऐसे ढेर सारे सवालों के लिस्ट हैं आपके जिसके जवाब आपके पास नहीं और बिना जवाब खोजे आप रेगुलर बेसिस पे नारियल पानी पीने लगते हैं। कुछ लोग ये सोच के पीते हैं कि वाओ मेरा तो वजन कम हो रहा है, वेट लॉस हो रहा है। कुछ लोग ये सोच के पीते हैं कि मेरी तो स्किन की चमक बढ़ रही है। ये सब ठीक है, लेकिन इन सारे सवालों का जवाब जानना बहुत ज़रूरी है ताकि ये इंग्रेडिएंट जो है वो आपको सिर्फ फ़ायदा करे ना कि नुकसान करे। तो चलिए शुरू करते हैं आपके सवालों का जवाब देना। मैं कोशिश करती हूँ कि सारे सवालों का जवाब दे सकूँ। अगर कोई सवाल रह जाए तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर के पूछ लीजिएगा, मैं उसके भी आंसर्स आपको दे दूंगी। लेकिन कोई भी चीज़ खाने और पीने से पहले सवालों का जवाब ज़रूर खोदें, तभी खोजें तभी उसको खाएं। तो सबसे पहला सवाल, नारियल पानी कब पीना चाहिए? तो नारियल पानी की तासीर होती है ठंडी, तो गर्मियों के दिन में सबसे बेस्ट होता है नारियल पानी और आप इसे रेगुलर बेसिस पे यानी कि रोज़ पी सकते हैं क्योंकि ये आपके शरीर को रखता है हाइड्रेटेड। लेकिन नारियल पानी सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है अगर आप उसे सुबह में खाली पेट पीते हैं। क्यों? क्योंकि नारियल पानी सबसे शुद्ध तो है ही और वो अपने शर-, आपके शरीर में जाते ही आपके शरीर को भी शुद्ध करने लगता है, यानी कि आपके शरीर को डिटॉक्स करता है। अब ये डिटॉक्स की क्यों ज़रूरत है हमें? हम तो सब शुद्ध खाते हैं ऐसा आपको लगता है, लेकिन आप जो भी चीज़ें खाते हो उसमें कहीं ना कहीं मिलावट ज़रूर होती है और वो मिलावट भरी गंदगी आपके शरीर में इकट्ठा होने लगती है, जिसे साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है। और इसके लिए आप कई तरह की डिटॉक्स ड्रिंक बनाते हैं, लेकिन नंबर वन डिटॉक्स ड्रिंक जो है वो नारियल पानी है।
तो नारियल पानी अगर आप सुबह में एक खाली पेट पी लेते हैं तो पिछले दिन की जितनी गंदगी होती है उसको आपका शरीर से नारियल पानी को साफ़ कर देता है, यानी कि आपके शरीर को डिटॉक्स कर देता है। तीसरा कि नारियल पानी जो है वो बच्चों को ज़रूर पिलाएं, क्योंकि बच्चे दिन भर में अटर पटर कई सारी चीज़ें खाते हैं और उनके शरीर को डिटॉक्स करना बहुत ज़रूरी है उनके फ्यूचर हेल्थ के लिए। तो ये हो गया नारियल पानी किस मौसम में पीना चाहिए, कितना पीना, कब पीना चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ कितना पीना चाहिए। बहुत सारे डाइटिशियन होते हैं जो बताते हैं कि ड्रिंक दिन भर में जूस ड्रिंक करके आप वेट कम कर सकते हैं और बहुत लोग इसको फॉलो भी करते हैं और बहुत सारे लोग तो पूरे दिन नारियल पानी पी करके ही रहते हैं। तो उनको मेरी तरफ से एक वार्निंग है कि नारियल पानी की मात्रा दो कप से ज़्यादा एक दिन में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये फिर आपके शरीर को नुकसान करने लगता है। क्यों? जैसे डेटॉक्स ड्रिंक, आप अगर अपने घर में क्लीनिंग भी करते हैं तो क्लीनिंग के जो मटेरियल होते हैं उसकी भी एक लिमिटेड मात्रा आप डालते हैं। अगर आप ज़्यादा डाल देते हैं तो आपका मार्बल, आपका टाइल्स जो है वो जल जाता है। सेम इसी तरह नारियल पानी भी इफेक्ट करता है अगर आप उसकी मात्रा ज़्यादा ले लेते हैं। तो नारियल पानी में होता है पोटेशियम और मैग्नीशियम, जो कि आपके शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन यही पोटेशियम और मैग्नीशियम की मात्रा जब अधिक हो जाती है तो आपके शरीर पे इसमें इंटरनली साइड इफ़ेक्ट्स आने लगते हैं, जो आपको लॉन्ग टर्म यानी लंबे समय बाद पता चलता है। तो नारियल पानी की सही मात्रा होती है एक दिन में दो कप। एक दिन में दो कप से ज़्यादा नारियल पानी ना ले, किसी भी एज ग्रुप के लोगों के लिए मोर देन सफिशियंट है एक दिन में दो कप। अगर बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को नारियल पानी का वो जो मलाई होती है ना वो ज़रूर दें, क्योंकि वो फाइबर से भरपूर होता है और ये जो फाइबर है ये बच्चों के वेट में बढ़ाने में मदद करता है, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। नारियल पानी आप ले करके 18 हफ्ते तक स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में या बाहर भी, तब तक ये शुद्ध रहता है। 18 हफ्तों से ज़्यादा रखने पर वो उसकी शुद्धता खत्म हो जाती है। तो ये हो गया आपके दूसरे सवाल का जवाब कि नारियल पानी कितना पीना चाहिए कि वो फ़ायदा करे। अब आपका तीसरा सवाल कि किन लोगों को नारियल पानी पीना चाहिए और किन लोगों को नहीं पीना चाहिए। तो नारियल पानी जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो उन्हें ज़रूर पीना चाहिए, लेकिन अगर ब्लड प्रेशर के मरीज जो है वो दवा ले रहे हैं ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए, उनको लिमिटेड मात्रा में यानी कि दो दो तीन तीन दिन के गैप में नारियल पानी पीना चाहिए, रेगुलर नहीं पीना चाहिए। तो ब्लड प्रेशर वालों को पीना चाहिए, लेकिन जो दवा ले रहे हैं उन्हें संतुलित मात्रा में नारियल पानी पीना चाहिए। दूसरा कि नारियल पानी किन लोगों को नहीं पीना चाहिए, तो जो लोग डाइट फॉलो कर रहे हैं लेकिन सिर्फ ड्रिंक ले रहे हैं यानी कि सिर्फ जूस ले रहे हैं, उनको ओवर नहीं करना चाहिए नारियल पानी। तीसरा, नारियल पानी किडनी के लिए अमृत माना जाता है, तो जिनको किडनी से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है उन्हें नारियल पानी ज़रूर पीना चाहिए। चौथा, जिन लोगों को स्किन से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है, एलर्जी है, इन्फेक्शन है या कुछ भी प्रॉब्लम, स्किन से जुड़ी कुछ भी प्रॉब्लम इंटरनल एक्सटर्नल, उन्हें नारियल पानी दो कप रोज़ पीना चाहिए, क्योंकि ये स्किन को इंटरनली और एक्सटर्नली बहुत फ़ायदा करता है। और अगर हो सके तो दो चम्मच नारियल पानी अपने स्किन पर अप्लाई कर लीजिए तो आपकी स्किन की सिर्फ ग्लो ही नहीं बढ़ेगी, बल्कि जो एज के इफेक्ट्स हैं वो स्किन पे आने से डीले करता है नारियल पानी पीने और लगाने दोनों से। तो अब मैंने बता दिया कि किन्हें पीना चाहिए, किन्हें नहीं पीना चाहिए। अब मैं आखिरी सवाल का जवाब दे देती हूँ आपको कि नारियल पानी में कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं। नारियल पानी में होता है विटामिन सी भर भर के और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, और ये कफ कोल्ड के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये कफ को डिटॉक्स कर देता है, इसीलिए नारियल पानी ज़रूर पीना चाहिए। लेकिन जब आपको सर्दी खांसी हो उस समय ना पिएं, जब सर्दी खांसी ठीक हो जाए तब उसको पी लें। इसके बाद नारियल पानी जो है उसमें मैग्नीशियम और पोटेशियम होता है, मैंने आपको बता दिया। लेकिन मैग्नीशियम और पोटेशियम का मात्रा जब ज़्यादा बढ़ जाती है तो डायरिया हो जाता है, इसीलिए संतुलित मात्रा में नारियल पानी पीना बहुत ज़रूरी है। तीसरा, नारियल पानी में दूध से भी ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, तो जो बच्चे दूध नहीं पीते हैं या जो लोग दूध नहीं पीते हैं उनके लिए नारियल पानी एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है, क्योंकि इसमें कोलेस्ट्रॉल और वसा नहीं होते और ये आपके वेट को नहीं बढ़ाता है। अगर आप सिर्फ नारियल का पानी पी रहे हैं, उसका मलाई नहीं खा रहे हैं, तो यानी कि वेट कंट्रोल करने का काम भी नारियल पानी बहुत अच्छा करता है और दूध का एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है। चौथा, नारियल पानी एंटीऑक्सीडेंट होता है, इसमें एमिनो अम्ल होता है यानी कि एमिनो एसिड होता है, जो कि आपकी स्किन पर एज के इफेक्ट को आने से डीले करता है, फाइन लाइन, रिंकल्स इनको ख़त्म करता है। तो मैंने आपको क्या-क्या बताया, नारियल पानी कब पीना चाहिए, नारियल पानी कितना पीना चाहिए, नारियल पानी किन्हें नहीं पीना चाहिए, नारियल पानी किन्हें पीना चाहिए और नारियल पानी में कौन से पोषक तत्व होते हैं। ये सारे सवालों का जवाब मैंने आपको दे दिया। अब आप सोचिए कि आप नारियल पानी कितना पीते हैं, क्या आप सही पीते हैं, आप नारियल पानी कब पीते हैं, क्या आप सही समय पे पीते हैं, क्या आपको इनमें से जुड़ी कोई बीमारी है तो भी आप नारियल पानी पी रहे हैं, क्या आपको उसके फ़ायदे हो पाएंगे। ये सारे सवाल खुद से करिए और तब कोई सवाल आपके मन में रह जाए तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा। ऐसी ढेर सारी इंग्रेडिएंट से जुड़ी जानकारी भरी बातें मैंने चैनल के प्लेलिस्ट पर शेयर की हुई है सेहतमंद सोमवार में। आप चाहें तो हर इंग्रेडिएंट के बारे में जान सकते हैं, समझ सकते हैं और तभी उसको खाइए पीजिए तो ही उसके फ़ायदे नुकसान होंगे। तो करना क्या है, आपको चैनल के प्लेलिस्ट पे विजिट करना, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और अगर प्लेलिस्ट अच्छी लगेगी, इन्फॉर्मेटिव लगेगी तो सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी सारी video update free of cost मिल जाए और आप मेरी इस फैमिली का परमानेंट मेंबर बन जाए। क्योंकि मेरा टारगेट सिर्फ और सिर्फ इतना है कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों को सेहत से जुड़ी बातें अपडेट करूं ताकि वो नेचुरल तरीके से सेहतमंद रहें, हेल्दी रहें। तो आप अपने सवाल, अपने डाउट, अपने क्वेरी नीचे कमेंट सेक्शन में करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा ताकि और लोग भी इस जानकारी को जान सकें और वो भी हेल्दी रह सकें। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा।